नमस्कार, livelagatar में आपका स्वागत है। और अभी 11 गैर अनुसूचित जिलों के 626 हाई स्कूल के अभ्यर्थियों का, जो कि इतिहास और नागरिक शास्त्र के शिक्षक हैं, उनकी नियुक्ति का मामला काफ़ी सुर्खियों में है। इन लोगों ने इच्छा मृत्यु की मांग की है। पिछले दिनों मंत्री मिथिलेश ठाकुर और प्रोजेक्ट भवन का भी घेराव किया था और कहा था कि अगर उन्हें नौकरी नहीं दी जाए तो उन्हें इच्छा मृत्यु ही दे दी जाए। इस मामले में हमारे साथ बात करने के लिए हमारे सहयोगी नितेश ओझा, जो कि इस पूरे मामले को कवर कर रहे हैं। नितेश जी, क्या है पूरा मामला?
नीलेश जी, पहले तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ये जो हाई स्कूल नियुक्ति मामला है ये 2016 में विज्ञापन निकला था। विज्ञापन 2016 में निकला। अब ये स्टेप बाय स्टेप आप जैसे जानेंगे तो आपको सुनने के बाद मतलब हमारे दर्शकों को आश्चर्य लगेगा कि एक एक साल में एक एक प्रक्रिया हो रही है। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, 2016 में विज्ञापन निकलता है, परीक्षा आयोजित की जाती है आपकी अक्टूबर नवंबर 2017 में, यानी एक साल के बाद, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद क्या होता है कि सितंबर से दिसंबर 2018 के बीच सभी विषयों को लेकर रिजल्ट जारी होता है, यानी फिर वो एक साल के बाद, एक एक साल का गैप हो रहा है। फिर अक्टूबर 2019 से फरवरी 2020 के बीच जो सफल अभ्यर्थी है उन लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। लेकिन इस बीच मामला एक सोनी कुमारी केस इस विज्ञापन के अगेंस्ट कोर्ट में दा, दाखिल किया गया था, उस पर अटक जाता है। मामला क्या होता है, कोर्ट में जाता है। सोनी कुमार, पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ, सोनी कुमारी जो केस किया गया था वो मामला था पूर्ववर्ती रघुवर सरकार ने इन शिक्षक जो विज्ञापन निकला था उस विज्ञापन को लेकर एक स्थानीय नीति लाए थे, जिसमें क्या कहते हैं वो कि सर, तत्कालीन सरकार ने किया था कि 24 जिलों को 13 अनुसूचित, 11 गैर अनुसूचित जिलों में बांट दिया गया था।
मामला काफी सुर्खियों में भी
सुर्खियों में रहा था। वो 13 जो अनुसूचित थे उसमें उसी जिले के अभ्यर्थी फॉर्म भर सकते हैं। जैसे अगर रांची जिला हो तो रांची जिला के अभ्यर्थी उसमें फॉर्म भर सकते हैं। और 11 गैर अनुसूचित है जिसमें कहीं के भी उत्तर प्रदेश, बिहार राज्य के कहीं के भी लोग फॉर्म भर सकते थे। वही मामला सोनी कुमारी का केस हाईकोर्ट में दाखिल होता है। मामला फिर हाईकोर्ट में गया, विवाद फिर बन गया। लेकिन इस बीच क्या होता है कि जब झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई होती है, याद रखिएगा सितंबर 2020 को कोर्ट में चला था, तो सितंबर 2020 को हाईकोर्ट का एक निर्णय आता है। हाईकोर्ट के द्वारा कहा जाता है कि जो अनुसूचित जिला है वो मामला में अभी उस जिलों में अभी नियुक्ति नहीं की जाएगी, लेकिन जो गैर ग्यारह गैर अनुसूचित जिला है, ध्यान दीजिएगा ग्यारह गैर अनुसूचित जिला, वहाँ पे नियुक्ति पे कोई रोक नहीं है। अभ्यर्थी लोग जो उस जिले के तो वो लोग खुश हो गए कि हम लोगों को तो कोई नियुक्ति रुकेगी नहीं। न, हाईकोर्ट में तो क्या हुआ कि दिसंबर 2020 में, सितंबर 2020 में हाईकोर्ट का डिसीजन आता है, दिसंबर 2020 में एक मेरिट लिस्ट तैयार होती है, रिजल्ट जारी कर दिया जाता है, सब कुछ ठीक है।
जेएसएससी जो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया है, यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, उन्होंने नियुक्ति को लेकर रिकमेंडेशन भी जारी कर दिया, लेकिन कार्मिक ने इस नियुक्ति को रोक लगा दी। क्यों? कार्मिक का भी तर्क था कि नहीं, अभी तेरह अनुसूचित जिला का मामला विवाद में है तो हम लोग ग्यारह को भी नहीं करेंगे। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, कहीं विषयों की नियुक्ति, अभ्यर्थियों की नियुक्ति कर दी जाती है, लेकिन इतिहास और जैसा आपने शुरू में ही बताया, इतिहास और नागरिक शास्त्र के विषय का जो 626 अभ्यर्थियों लोग की नियुक्ति नहीं होती है। अब क्या है कि लड़का लोग, अभ्यर्थियों लोग ने सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट का रुख किया, एसएलपी दायर किया। सुप्रीम कोर्ट ने भी झारखंड हाई कोर्ट के जो जजमेंट है सितंबर 2020 को, उसको यथावत रखा, यानी ग्यारह ग्यारह अनुसूचित जिला में नियुक्ति पे कोई रोक नहीं है। आप हाँ, नियुक्ति
क्लीन चिट मिल गई इन लोगों को कि आपकी नियुक्ति अब हो सकती है, रास्ता साफ हो गया। और जाहिर सी बात है अभ्यर्थी काफ़ी खुश भी हुए थे उस वक्त।
अब देखिए, नाराजगी अभी भी है छः साल से। आप समझ जाइए, जो स्टूडेंट, जो अभ्यर्थी नौकरी मांग रहे हैं, आज वो इच्छा मृत्यु मांग रहे हैं। पाँच साल, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, इक्कीस भी खत्म होने को है। तो अब चूंकि अब सुप्रीम कोर्ट से भी जजमेंट आ गया है, ये लोगों को नियुक्ति मिल नहीं रहा है, तब ये लोगों ने अभी परसों ही जब सुप्रीम कोर्ट का भी डिसीजन आ गया, परसों ही लोगों ने अपनी नियुक्ति को लेकर मिथिलेश ठाकुर के आवास के बाहर और प्रोजेक्ट भवन के बाहर प्रदर्शन किया। मैं आपको एक बार बता देता हूँ, मिथिलेश ठाकुर के बाहर प्रदर्शन करने का कारण क्या था। मिथिलेश ठाकुर ने इन लोगों को जब हाईकोर्ट का डिसीजन आया था सितंबर 2020 में, उनके बाद मिथिलेश ठाकुर से अभ्यर्थी मिले थे। मिथिलेश ठाकुर ने कहा था कि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आप लोग को रियायत मिलता है, आप लोग आइएगा, एक सप्ताह में आप लोगों को मैं ज्वाइनिंग करवा दूंगा। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया, लड़का लोगों ने वादा को याद दिलाने के लिए मिथिलेश ठाकुर के घर के बाहर प्रदर्शन किया। प्रोजेक्ट भवन गए, प्रोजेक्ट भवन में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह से भी इन लोगों की मुलाकात हुई है, अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल की एक मुलाकात हुई है। मुख्य सचिव ने ये उन्हें ये आश्वासन दिया कि आप लोग, चूँकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया, आप लोग मुख्यमंत्री से मिलिए, कार्मिक सचिव से मिलिए, और उन्हें सकारात्मक रुख दिया कि आप लोग के साथ न्याय होगा। तो चूँकि अब सुखदेव सर, सुखदेव सिंह के तरफ से भी ये बयान उन अभ्यर्थियों लोग के अनुसार बयान आ गया है। अब आगे देखते हैं सरकार इस पर क्या रुख अपनाती है।
चलिए, और हम उम्मीद करते हैं कि सरकार इनकी मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी एक तरीके से इन्हें हरी झंडी दे दी है और इनकी मांग जो है वो बिल्कुल भी जायज़ है। छः साल हो गए हैं और अब सरकार को चाहिए कि इनकी मांगों को जल्द पूरा करे और इन्हें इच्छा मृत्यु की जो मांग कर रहे हैं वैसा नहीं करने दे। तो इस खबर में इतना ही, लेकिन आप खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए livelagatar और हमें सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।